हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं विटामिन बी ट्वेल्व की। तो विटामिन बी ट्वेल्व को Cobalamine भी बोलते हैं और इसका फंक्शन देख लेते हैं, डिफिशिएंसी देख लेते हैं और डिफिशिएंसी से क्या-क्या प्रॉब्लम आएगी वो हम देख लेंगे, ठीक है। तो देखिए फंक्शन में इसका दिया गया है कि ये को फैक्टर फॉर मिथियोनिन सिंथेज। तो ये देखिए मिथियोनिन सिंथेज है जो कि होमोसिस्टीन को मिथियोनिन में कन्वर्ट करता है, तो इसमें ये को फैक्टर का काम करता है। तो को फैक्टर में कैसे काम करता है? Transfers methyl group as methyl cobalamin. तो मिथाइल Cobalamine ये खुद रहता है और उससे ये मिथाइल ग्रुप को ट्रांसफ़र कर देता है। तो देखिए यहाँ पे ये चीज़ शॉर्ट में दिखाई गई है। देखिए बी ट्वेल्व यहाँ को फैक्टर काम कर रहा है। ये चीज़ देखिए यहाँ पे हमने होमोसिस्टीन के टॉपिक में इस पर डिटेल में डिस्कस किया है। तो देखिए ये हमारा मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट है और देखिए बी ट्वेल्व है। तो देखिए बी ट्वेल्व जो है ये को फैक्टर का काम कर रहा है मिथियोनिन सिंथेज में। तो इसी को यहाँ पे तोड़ के दिखा दिया गया है और अगर और डिटेल में देखना है तो हम होमोसिस्टीन्यूरिया वाली वीडियो देख सकते हैं। तो ये हो गया यहाँ पे। और उसके बाद फिर क्या है, देखिए and methyl malonyl Co A mutase, और ये को फैक्टर का काम करता है मिथाइल मेलोनाइल को ए म्यूटेज में भी। बी ट्वेल्व अगर बात करें तो मिथाइल मेलोनाइल को ए म्यूटेज में भी ये को फैक्टर का काम करता है। तो ये देखिए ये हमारा मिथाइल मेलोनाइल को ए म्यूटेज है और ये कन्वर्ट करता है मिथाइल मेलोनाइल को ए को सक्सिनाइल को ए में। तो यहाँ पे बी ट्वेल्व जो होता है ये को फैक्टर का काम करता है। तो इसके बारे में हम पिछली वीडियो में बात की है, अभी फिर बात कर लेते हैं इससे क्या परेशानी आएगी। और इंपॉर्टेंट फॉर डीएनए सिंथेसिस, तो ये डीएनए सिंथेसिस के लिए इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद फिर है डिफिशिएंसी। अगर डिफिशिएंसी हो रही है तो क्या होगा, तो देखिए मैक्रोसिटिक मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होगा। सेम वही मैकेनिज्म होगा जो फॉलिक एसिड डिफिशिएंसी में हो रहा था कि मैक्रोसिटिक मेगालोब्लास्टिक एनीमिया होगा और हाइपर सेगमेंटेड पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियोसाइट हमको देखने को मिलेंगे। और उसके बाद ये तो कॉमन हो गया हमारा फॉलिक एसिड वाला। अब देखिए यहाँ पे पैरेस्थीसियास देखने को मिलेगा और sub acute combined degeneration, sub acute combined degeneration देखने को मिलेगा, जैसे dorsal column degeneration, lateral corticospinal degeneration and spinocerebellar tract, ये डिजनरेशन। तो इनका डिजनरेशन देखने को मिलेगा ड्यू टू एबनॉर्मल माइलिन। तो एबनॉर्मल माइलिन की वजह से, और ये एबनॉर्मल माइलिन क्यों होंगी कि यहाँ पे देखिए ये जो हमारा मिथाइल मेलोनाइल को म्यूटेज है ये बी ट्वेल्व के प्रेजेंस में वर्क करता है, और जब ये वर्क नहीं करेगा तो देखिए मिथाइल मेलोनाइल को ए ये एक्युमुलेट हो जाएगा और ये इससे बनता है मिथाइल मेलोनिक एसिड, और ये मिथाइल मेलोनिक एसिड ये न्यूरॉन डिजनरेशन में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो जब ये पाथवे रुक जाएगा तो मिथाइल मेलोनिक एसिड बनेगा जो न्यूरॉन डिजनरेशन कॉज करेगा। उसी वजह से हमको ये पैरेस्थीसिया सब एक्यूट कंबाइंड डिजनरेशन देखने को मिलेगा। तो ये जो है ये डिफरेंशियल चीज़ है फॉलिक एसिड डिफिशिएंसी और बी ट्वेल्व डिफिशिएंसी में। फॉलिक एसिड डिफिशिएंसी में ये चीज़ नहीं देखने को मिलेगी और बी ट्वेल्व में देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे जो एंजाइम वर्क नहीं कर रहा है ये बी ट्वेल्व डिपेंडेंट है, ना कि फॉलिक एसिड डिपेंडेंट, ठीक है। तो ये हो गया।
और उसके बाद associated with increase serum homocysteine, तो सीरम में होमोसिस्टीन का लेवल बढ़ जाएगा, क्योंकि जब ये पाथवे नहीं चलेगा और मिथ्योनिन नहीं बनेगा तो होमोसिस्टीन का लेवल अपने आप सीरम में बढ़ जाएगा। तो वही यहाँ बताया गया कि associated with homocysteine increase and methyl malonic acid levels. तो देखिए मिथाइल मेलोनिक एसिड लेवल, यहाँ पे हमने बात किया कि मिथाइल मेलोनिक एसिड लेवल ये भी इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि ये पाथवे जब रुकेगा तो ये इसमें कन्वर्ट होगा, तो मिथाइल मेलोनिक एसिड भी इंक्रीज हो जाएगा। और ये मिथाइल मेलोनिक एसिड ये फॉलिक एसिड डिफिशियंसी में इंक्रीज नहीं होगा, ये चीज़ यहाँ पे याद रखें। और along with secondary folate deficiency, तो सेकेंडरी फॉलेट डिफिशियंसी में भी ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, मीन्स होमोसिस्टीन हमको इंक्रीज देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि सेकेंडरी फॉलेट डिफिशियंसी में देखिए फॉलेट से ही यहाँ से ये methyl group vitamin B twelve को आता है, तो वही है। और उसके बाद देखिए प्रोलॉन्ग डिफिशियंसी, अगर इसकी डिफिशियंसी प्रोलॉन्ग हो रही है तो इरिवर्सिबल नर्व डैमेज, तो इरिवर्सिबल नर्व डैमेज हमको देखने को मिलेगा। उसके बाद फिर देखिए यहाँ क्या बताया गया कि ये पाया कहाँ जाता है, तो फाउंड इन एनिमल प्रोडक्ट्स, तो ये एनिमल प्रोडक्ट्स में पाया जाता है और ये बॉडी के अंदर भी सिंथेसाइज होता है। तो देखिए synthesised only by intestinal microbiota, तो इंटेस्टाइनल माइक्रोबायोटा से भी ये सिंथेसाइज होता है, लेकिन फिर भी डाइट में प्रोडक्ट प्रेजेंट होना ज़रूरी क्यों हो वो देखिए। तो देखिए site of synthesis in human is distal to site of absorption, तो साइट ऑफ एब्जॉर्प्शन जो है वो हमारा इलियम है, ठीक है। तो इलियम से ये एब्जॉर्ब होता है और इलियम के आगे जब हम बढ़ेंगे जीआईटी में तो वहाँ कहीं ये सिंथेसाइज होता है। तो जब ये सिंथेसाइज यहाँ होगा तो फिर ये एब्जॉर्ब यहाँ कैसे हो पाएगा, इसी वजह से इसका डाइट में प्रेजेंट होना ज़रूरी है। तो वही दिया गया है कि site of synthesis in humans is distal to site of absorption, thus B twelve must be consumed via animal products, तो एनिमल प्रोडक्ट्स से इसका लेना ज़रूरी हो जाता है। और उसके बाद फिर देखिए क्या बताया गया, वेरी लार्ज रिजर्व पूल, तो इसका रिजर्व पूल जो होता है वेरी वेरी लार्ज होता है, बहुत लंबा, about five to six year जो लीवर में स्टोर रह सकता है। जबकि हम फॉलिक एसिड की बात करें तो थ्री टू फोर मंथ्स या two to three months store रह सकता है। और उसके बाद है कि प्राइमरीली इन द लीवर, तो मतलब लीवर में ही स्टोर रहता है, फॉलिक एसिड भी लीवर में ही स्टोर रहता है, ये भी लीवर में स्टोर रहता है प्राइमरीली, और दूसरे ऑर्गन में भी रहता है लेकिन कम रहता है, मेनली ये लीवर में स्टोर रहता है। और deficiency caused by malabsorption, इसकी डिफिशियंसी क्यों होती है, तो देखिए माल एब्जॉर्प्शन की वजह से होगी, जैसे इस पर या इंटेराइटिस या इसी तरीके से डाइफाइलोबोथ्रियम लैक्टम या एक्लोरिडेरिया हो जाए या बैक्टीरियल ओवरग्रोथ हो जाए या अल्कोहल यूज जाए, तो इन सब की वजह से इसका माल एब्जॉर्प्शन हमको देखने को मिलेगा बी ट्वेल्व का। और लैक ऑफ इंट्रिंसिक फैक्टर, तो इंट्रिंसिक फैक्टर अगर नहीं प्रेजेंट है तो उस वजह से भी हमको इसके एब्जॉर्प्शन में प्रॉब्लम आएगी, इसका एब्जॉर्प्शन प्रॉपर नहीं हो पाएगा और इसकी डिफिशियंसी देखने को मिलेगी, क्योंकि ये इंट्रिंसिक फैक्टर से ही बी ट्वेल्व बाइंड करता है, उसके बाद ये जाके इलियम में एब्जॉर्ब होता है, और इंट्रिंसिक फैक्टर ना रहे तो ये एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा, ये प्रॉब्लम आई। और उसके बाद फिर देखिए पर्नीसियस एनीमिया या गैस्ट्रिक बाईपास सर्जरी, तो पर्नीसियस एनीमिया या गैस्ट्रिक बाईपास सर्जरी हो रही है तो उस कंडीशन में इंट्रिंसिक फैक्टर नहीं बनेगा, उसी वजह से इसकी डिफिशियंसी देखने को मिलेगी। और एब्सेंस ऑफ टर्मिनल इलियम, अगर टर्मिनल इलियम एब्सेंस है, जैसे सर्जिकल रिसेक्शन है, जैसे क्रोन्स डिजीज में किया जाता है, तो जब ये टर्मिनल इलियम से ही एब्जॉर्ब होता है तो जब टर्मिनल इलियम प्रेजेंट ही नहीं तो इसका एब्जॉर्प्शन वैसे भी कम हो जाएगा, इस वजह से भी इसकी डिफिशियंसी हो जाएगी।
और सर्टेन ड्रग्स से भी इसकी डिफिशियंसी होती है, जैसे मेटफॉर्मिन है या इनसफिशियंट इनटेक, जैसे इनसफिशियंट इनटेक यानी कोई फुल्ली वेजिटेरियन है तो उसमें इसकी बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी कॉमन बात है। और उसके बाद देखिए बी नाइन या जिसको हम फॉलिक एसिड बोलते हैं, supplementation can mask the haematological symptoms of B twelve deficiency. तो ये कह रहे हैं कि अगर बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी हो रही है तो विटामिन बी नाइन अगर हम ले रहे हैं तो इसकी वजह से हीमेटोलॉजिकल सिम्टम तो ख़त्म हो जाएंगे, जैसे मेगालोब्लास्टिक एनीमिया है, माइक्रोसिटिक मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, ये सब ये ख़त्म हो जाएगा, हाइपर सेगमेंटेड पी एम एन एस है, ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन कह रहे हैं न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स ये ख़त्म नहीं होगा। क्यों? क्योंकि न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स यहाँ पे जो एंजाइम है ये बी ट्वेल्व डिपेंडेंट है, ना कि बी नाइन डिपेंडेंट। इस वजह से न्यूरोलॉजिकल सिम्टम नहीं ख़त्म होंगे और हीमेटोलॉजिकल सिम्टम वो ख़त्म हो जाएंगे। तो हमने यहाँ पे देख लिया, इस रिएक्शन को भी एक बार हम फिर से देख लेते हैं। तो देखिए टेट्राहाइड्रोफोलेट है तो ये मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट, अभी मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट देखिए ये बी ट्वेल्व को अपना देता है, फिर बी ट्वेल्व के प्रेजेंस में ये मिथियोनिन सिंथेस वर्क करता है और होमोसिस्टीन में सी एच थ्री नहीं होता है, तो ये होमोसिस्टीन सी एच थ्री यहाँ से पाता है, मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट से बी ट्वेल्व पे जाता है, बी ट्वेल्व से फिर ये मिथियोनिन पे जाता है। तो देखिए मिथियोनिन पे सी एच थ्री प्रेजेंट होता है, तो ये मिथियोनिन हो गया और ये मिथियोनिन प्रोटीन सिंथेसिस में भी चला जाता है और ये होमोसिस्टीन से देखिए बी सिक्स की प्रेजेंस में ये सिस्टीन का फॉर्मेशन करता है। इस रिएक्शन को हम होमोसिस्टिन्यूरिया वाले टॉपिक में बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। और फिर इसको देखिए मिथियोनिन, ये देखिए एस एडिनोसाइल मिथियोनिन में कन्वर्ट हो जाता है और ये एस एडिनोसाइल मिथियोनिन देखिए यहाँ से देखिए इसमें जो सी एच थ्री ग्रुप था ये बाहर निकल जाता है और C H three to anabolic pathway में चला जाता है। और देखिए अब एस एडिनोसाइल होमोसिस्टीन बन गया, मिथियोनिन से जब हमारा सी एच थ्री निकल गया तो ये होमोसिस्टीन बन गया, वही एस एडिनोसाइल होमोसिस्टीन। और इस एस एडिनोसाइल होमोसिस्टीन से जब एडिनोसिन निकल गया तो ये दोबारा होमोसिस्टीन बन गया और ये होमोसिस्टीन ये सिस्टीन का फॉर्मेशन करेगा बी सिक्स की प्रेजेंस में और इधर भी जाएगा, ये पूरी साइकिल है। और यहाँ हमने यहाँ तक बात की थी और हमने इसके बारे में बात की कि ये मिथाइल मेलोनिक एसिड बनाता है। और उसके बाद देखिए ये, ये खुद कहाँ से आता है, यहाँ से भी आ सकता है मिथाइल मेलोनिक एसिड से, या बहुत सारे fatty acid with odd number of carbons branch and amino acid. तो फैटी एसिड जो ऑड नंबर ऑफ कार्बन होते हैं उनसे ये बनता है, या ब्रांच एंड अमाइनो एसिड से ये बनता है। ठीक है, फिर ये बना, फिर यहाँ सक्सिनाइल को ए आया और सक्सिनाइल को ए हमको मालूम है इसका दो फेट होता है, एक बी सिक्स की प्रेजेंस में ये हीम सिंथेसिस में चला जाता है और दूसरा टी सी ए में चला जाता है और एनर्जी प्रोडक्शन करता है। तो ये हमारा आज का टॉपिक कंप्लीट हुआ। हमने विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में देखा, इसके बारे में हमने देखा कि कोफैक्टर कैसे काम करता है, और हमने ये देखा कि बी ट्वेल्व डिफिशियंसी और बी नाइन डिफिशियंसी में फ़र्क क्या होता है। कुछ सिम्टम कॉमन होते हैं वो हमने देखा, और न्यूरोलॉजिकल सिम्टम जो अलग होते हैं वो क्यों होते हैं इस रिएक्शन की वजह से, वो हमने देख लिया। और फिर इनकी डिफिशियंसी क्यों होती है तो हमने देखा कई रीज़न हो सकते हैं, और उसमें से जो रीज़न इंपॉर्टेंट है वो यहाँ मेंशन है और हमने उन सबको बात कर लिया, उनका मैकेनिज्म भी देख लिया।